हेलो दोस्तों, वेलकम टू स्टडी यूनिवर्स। दोस्तों, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज है 16 मई 2019 और यह हमारी 155वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाती हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। Question number first, CEAT cricket ranking award 2019 में international cricket of the year कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है विराट कोहली। हाल ही में Virat Kohli CEAT cricket ranking 2019 में international cricket of the year बने हैं। दोस्तों, आपको बता दें ये इसके साथ बैट्समैन ऑफ द ईयर भी चुना गया है। कुछ और नाम आपको इस रैंकिंग के बारे में बता दें तो जसप्रीत बुमराह को international bowler of the year चुना गया है। रोहित शर्मा को one day international player of the year चुना गया है। वहीं मोहिंदर अमरनाथ को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है और स्मृति मंधाना को international woman of the years के खिताब से नवाजा है। तो इतना आपको इन सभी के नामों के बारे में और सीएट क्रिकेट रैंकिंग अवार्ड 2019 के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में महाराष्ट्र के मुख्य सचिव कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है अजय मेहता। हाल ही में अजय मेहता महाराष्ट्र के मुख्य सचिव बने हैं। दोस्तों, पहले ये महाराष्ट्र के म्युनिसिपल कमिश्नर थे, अब ये यूपीसी मदन की स्थान लेंगे। दोस्तों, आपको बता दें अजय मेहता उन्नीस सौ चौरासी के आईएएस बैच के अधिकारी हैं। दोस्तों, अब बात आई है महाराष्ट्र की, तो आपको मैप में महाराष्ट्र के बारे में बता दें। मैप में ये जगह महाराष्ट्र को दर्शाती है। महाराष्ट्र की स्थापना 1 मई 1960 में की गई थी। गवर्नर हैं विद्यासागर राव। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस और महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। तो दोस्तों, इतना आपको महाराष्ट्र के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इरिटिया देश में भारत के अगले एम्बेसडर कौन होंगे? तो इसका सही ऑप्शन है सुभाष चंद्र। सुभाष चंद्र इरिटिया में भारत के अगले एम्बेसडर होंगे। दोस्तों, आपको बता दें इससे पहले इरिटिया में जो अबुजा भारतीय उच्च आयुक्त थी, अब इनकी जगह सुभाष चंद्र मुख्य एम्बेसडर होंगे। दोस्तों, इथोपिया से उन्नीस सौ तिरानवे में अलग कर इरिटिया अलग देश बनाया गया था। दोस्तों, अब बात आई है इरिटिया की, तो आपको मैप में इरिटिया के बारे में बता दें। दोस्तों, मैप में ये जगह इरिटिया को दर्शाती है। इरिटिया की राजधानी है अस्मारा और इरिटिया के प्रेसिडेंट हैं अस्काइस अफ, अफवाकी। दोस्तों, इरिटिया की करेंसी है नाकफा। तो इतना आपको इरिटिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने मैड्रिड ओपन खिताब जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है नोवाक जोकोविच। हाल ही में नोवाक जोकोविच ने मैड्रिड ओपन का खिताब जीता है। इन्होंने फाइनल में स्टेफनोस सित्सिपास को हराकर यह मैड्रिड ओपन खिताब जीता है। दोस्तों, आपको बता दें ये विश्व के नंबर वन खिलाड़ी हैं नोका नोवाक जोकोविच। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, पुरुषों में नोवाक जोकोविच ने और महिलाओं में किकी वर्सेंस ने यह मैड्रिड ओपन खिताब जीता है। तो इतना आपको इन दोनों के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सी महिला आईसीसी की पहली महिला मैच रेफरी बनी है? तो इसका सही ऑप्शन है जी एस लक्ष्मी। हाल ही में जी एस लक्ष्मी आईसीसी की पहली महिला मैच रेफरी बनी है। दोस्तों, अब ये आईसीसी के मैचों में रेफरी बन सकती हैं। इससे पहले हाल ही में क्लियर पोलसक पुरुषों के मैच में अंपायरिंग करने वाली दुनिया की पहली महिला बनी थी। दोस्तों, अब बात आई है आईसीसी की, तो आपको आईसीसी के बारे में बता दें। आईसीसी का full form international cricket council होता है। दोस्तों, आईसीसी की स्थापना 15 जून 1909 में की गई थी। सदस्य देश है 105। इसका मोटो आपको याद रखना है। आईसीसी का मोटो है क्रिकेट फॉर गुड। दोस्तों, इसका हेडक्वार्टर दुबई यूएई में है। और एक और आपको इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, आईसीसी के चेयरमैन है शशांक मनोहर और सीईओ हैं मनु साहनी। तो इतना आपको आईसीसी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने अभ्यास ड्रोन का सफल परीक्षण किया है? तो इसका सही ऑप्शन है डीआरडीओ। हाल ही में डीआरडीओ ने अभ्यास ड्रोन का सफल परीक्षण किया है। दोस्तों, इसका परीक्षण उड़ीसा के बालासोर में किया गया है। यह ड्रोन हाई स्पीड से उड़ता है। यह स्वदेशी रूप से निर्मित M E M S based navigation प्रणाली का उपयोग किया गया है।
अब ये बात आई है डीआरडीओ की, तो आपको डीआरडीओ के बारे में बता दें। दोस्तों, डीआरडीओ का full form defence research and development organisation होता है। इसकी स्थापना उन्नीस में की गई थी। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके हेड है जी सतीश रेड्डी। आपको डीआरडीओ का मोटो याद रखना है। इसका मोटो है बलस्य मूलम विज्ञानम। तो इतना आपको डीआरडीओ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन आईटीसी के चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है संजीव पुरी। हाल ही में संजीव पुरी को आईटीसी का नया चेयरमैन बनाया गया है। दोस्तों, हाल ही में आईटीसी के पूर्व चेयरमैन वाई सी देवेश्वर का 11 मई 2019 को निधन हुआ था और उनकी जगह अब संजीव पुरी आईटीसी के नए चेयरमैन होंगे। दोस्तों, आपको आईटीसी के बारे में बता दें, इसका हेडक्वार्टर कोलकाता पश्चिम बंगाल में है और इसकी स्थापना 1910 को की गई थी। दोस्तों, 2018 में इसका राजस्व सैतालीस हजार दो सौ बासठ करोड़ रुपए रहा है। तो इतना आपको आईटीसी के बारे में याद रखना है और इसके नए चेयरमैन होंगे संजीव कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे विजिटिंग साइंटिस्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? जिसका सही ऑप्शन है दिनेश कुमार मिश्रा। हाल ही में दिनेश कुमार मिश्रा को विजिटिंग साइंटिस्ट अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है। दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय अकेडमी नई दिल्ली द्वारा 2019 में यह सम्मान दिनेश कुमार को नैनो मेडिसिन विषय में उत्कृष्ट शोध कार्य के लिए दिया गया है। दोस्तों, खास बात यह है कि ये Madhya Pradesh के सागर जिले के रहने वाले हैं और वर्तमान में नारसी मोंजी यूनिवर्सिटी महाराष्ट्र में फार्मेसी में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। तो इतना आपको दिनेश कुमार मिश्रा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कहाँ जे एस आनंद महिला वनडे ट्रॉफी आयोजित की जा रही है? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। हाल ही में सागर में जे एस आनंद महिला वनडे ट्रॉफी आयोजित की जा रही है। यह trophy Madhya Pradesh cricket association द्वारा आयोजित की जा रही है। दोस्तों, अब बात आई है सागर जिले की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट सागर के बारे में बता दें। Madhya Pradesh की प्रथम विश्वविद्यालय, जिसे हम डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के नाम से जानते हैं, यह सागर में ही 1946 में बसाई गई है। दोस्तों, Madhya Pradesh का दूसरा पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज सागर जिले में ही स्थित है।
आपको बता दें, पद्माकर समारोह और स्टेनलेस स्टील कारखाना यह सागर में ही स्थित है। दोस्तों, एरण में सती का प्रथम लिखित साक्ष्य प्राप्त होता है। नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य भी यहीं पर स्थित है। दोस्तों, इतना आपको सागर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में हजारेश्वर मेला लगाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है श्योपुर। हाल ही में श्योपुर जिले में हजारेश्वर मेला लगाया गया है। दोस्तों, अब बात आई है श्योपुर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट श्योपुर के बारे में बता दें। चंबल संभाग का एक जिला है श्योपुर। मुरैना जिले से उन्नीस में विभाजित कर अलग जिला बनाया गया था श्योपुर। चंबल नदी के तट पर अव्यवस्थित है श्योपुर। जिले में काकता जलाशय स्थित है। दोस्तों, काष्ठ कला के लिए प्रसिद्ध है श्योपुर। पालन पालपुर कूनो में वन्यजीव अभ्यारण्य भी बनाया गया है। तो दोस्तों, इतना आपको श्योपुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhya Pradesh माध्यमिक शिक्षा मंडल की दसवीं की परीक्षा में किसने टॉप किया है? जिसका सही ऑप्शन है गगन दीक्षित। हाल ही में गगन दीक्षित और आयुष्मान ताम्रकर इन्होंने संयुक्त रूप से Madhya Pradesh की दसवीं की परीक्षा में पहला स्थान हासिल किया है। इसके बाद दीपेश अहिरवार और विजया वर्मा। दोस्तों, आपको बता दें ये तीनों जो जिनके नाम है गगन दीक्षित, आयुष्मान ताम्रकर और दीपेंद्र अहिरवार, ये Madhya Pradesh के सागर जिले के रहने वाले हैं और इन्होंने पूरे Madhya Pradesh में टॉप किया है। गगन दीक्षित और आयुष्मान ताम्रकर चार सौ निन्यानवे अंक लेकर Madhya Pradesh में टॉप किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसने Madhya Pradesh की बारहवीं की परीक्षा में पहला स्थान हासिल किया है? तो इसका सही ऑप्शन है दृष्टि सनोडिया। हाल ही में दृष्टि सनोडिया ने बारहवीं की परीक्षा में पहला स्थान हासिल किया है। दोस्तों, अगर बात की जाए अलग-अलग विषय की तो दृष्टि सनोडिया ने अलग विषय ने में और मानसी राठौर ने कॉमर्स विषय में दूसरा स्थान प्राप्त किया है। इसके बाद मैथ्स विषय से आर्या जैन ने तीसरा स्थान हासिल किया है। तो दोस्तों, इतना आपको इसके बारे में याद रखना है।
दोस्तों, अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था, हाल ही में किसने यूनिसेफ का रेडियो फॉर चाइल्ड अवार्ड जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है आरजे बिनी। हाल ही में आरजे बिनी ने यूनिसेफ का रेडियो फॉर चाइल्ड अवार्ड जीता है। दोस्तों, आज का क्वेश्चन ये है, तो इसका आंसर आप टिक करके दें, कमेंट बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर madhya pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, have a nice day.